Maharashtra में नक्सलवादी क्षेत्र के तौर पर जाने जाने वाले गडचिरोली के कुरखेड़ा तालुका में नक्सलवादियों ने एक बार फिर से ड्यूटी पर तैनात जवानों पर हमला किया है। इस तरीके की जानकारी सामने आई है। इस घटना का मकसद ही देश के जवानों को निशाना बनाना था। जिस गाड़ी में जवान सवार थे, इस गाड़ी में कुल मिलाकर 22 जवान एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे। हमले की तीव्रता इतनी थी कि गाड़ी में सवार 22 जवानों में से 15 जवान घटनास्थल पर ही शहीद हो गए। राज्य के वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने बताया कि 15 जवान शहीद होने की खबर सामने आई है। इसी तरह इस निजी वाहन को चला रहा वाहन चालक भी इस हमले में मृत हो गया है। इस घटना के संदर्भ में पुलिस महानिदेशक के साथ चर्चा की गई है। यह जानकारी सुधीर मुनगंटीवार द्वारा दी गई। इस वक्त देश में शांतिपूर्वक लोकसभा चुनाव चल रहे हैं। गडचिरोली सहित पूरे Maharashtra में चार चरणों के चुनाव शांतिपूर्वक पार हो चुके हैं। गडचिरोली में नक्सलवादियों ने चुनाव के बहिष्कार का ऐलान भी किया था और मतदाताओं को धमकाया भी था। इसके बावजूद मतदाताओं ने भारी संख्या में बाहर आकर चुनाव में अपना सहभाग लिया। इससे गुस्साए नक्सलियों ने यह कायराना हमला किया है। रात के आधे हिस्से में ही दादापुर के तब्बल गांव में लगभग 36 वाहनों को नक्सलियों ने आग के हवाले कर दिया था। इसके बाद कुरखेड़ा से लगभग 6 किलोमीटर की दूरी पर स्थित जांभुरखेड़ा गांव में बारूदी सुरंग बनाकर नक्सलियों ने इस कायराना घटना को अंजाम दिया, जिसमें 15 जवान और एक निजी वाहन चालक भी शहीद हो गया है। एक मई की सुबह लगभग साढ़े ग्यारह बजे के करीब नक्सलियों ने इस कायराना वारदात को अंजाम दिया, जिसमें नक्सलियों ने जांभुरखेड़ा गांव से थोड़ी दूरी पर आने वाले छोटे पुल पर बारूदी सुरंग बनाई और यह कायराना हमला किया। इस घटना के बाद देश के गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भी आगे आकर कहा है कि नक्सलियों को कड़ा सबक जरूर सिखाया जाएगा। उन्होंने कहा कि खुफिया एजेंसियों को अलर्ट पर लगा दिया गया है और यह कायराना हमला करने वाले नक्सलियों से बदला जरूर लिया जाएगा। देश के जवानों का खून नक्सलियों को कभी भी माफ नहीं किया जाएगा। Bureau report, VCN news.